नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा tamil nadu के द्वारा पास किए गए anti NEET bill के बारे में। tamil nadu राज्य आखिर NEET में शामिल क्यों नहीं होना चाहता, क्या वहां पर इश्यूज हैं, क्या मुद्दे हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे। और ये जो नया कानून है, क्या ये संवैधानिक है, क्या tamil nadu राज्य को ये अधिकार है कि वो इस तरह का बिल पास करे, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। कुछ ही दिन पहले 12 सितंबर को NEET का एग्जाम था, उसके अगले ही दिन tamil nadu की असेंबली में ये बिल लाया गया और ये आसानी से पास भी हो गया। और इस बिल के पास होने के बाद tamil nadu की सरकार का ये कहना है कि अब ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स के अनुसार स्टूडेंट्स को NEET यानी कि मेडिकल कोर्सेज में एडमिशन दिया जाएगा और इससे सोशल जस्टिस इंश्योर होगा। बाय the way, इस बिल का पूरा नाम क्या है? Tamil Nadu admission to under graduate medical degree courses bill 2021। Media में इसको anti neet bill कहा जा रहा है, लेकिन आपको पूरा नाम पता होना चाहिए। तो इस बिल के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करें उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर मुझे इस आईडी पर फॉलो जरूर करें ताकि मेरी जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं उनकी अपडेट्स आपको प्राप्त हो जाएं। और रविवार को Unacademy मेगा कॉम्बैट आ रहा है, इसमें स्कॉलरशिप पूल काफ़ी बढ़ा दिया गया है, तो इसमें हिस्सा जरूर लें। 11 बजे संडे को, इसका लिंक नीचे आपको कमेंट में मिल जाएगा। अनलॉक कोड अगर मांगा जाए तो you can use this code. और हमारा जो स्पेशल प्राइस वीक है जिसमें सभी कोर्सेज पर एडिशनल 10% डिस्काउंट अभी चल रहा है, ये आज रात को समाप्त होने वाला है। तो नॉर्मली आपको महिपाल कोड यूज करने पे 10% डिस्काउंट तो मिलता ही है, अभी 17 सितंबर की रात 12 बजे तक आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिलेगा। तो plus course plus combo course जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की तैयारी हो जाती है, this is available for 46,700 rupees. अब NEET है क्या, जिनको नहीं मालूम पहले ये बात जान लो। NEET एक नेशनल लेवल का एग्जाम है जो ट्वेल्थ पास करने के बाद स्टूडेंट्स देते हैं जिनको मेडिकल, डेंटल या होम्योपैथी कॉलेजेस में एडमिशन लेना है। इसका फुल फॉर्म है national eligibility cum entrance test. तो इसकी शुरुआत हुई थी पहले 2013 में, उसके बाद कुछ कोर्ट केसेस हुए 14-15 में, अल्टीमेटली 2016 से NEET रेगुलराइज हो गया है। पहले इसे सीबीएसई ऑर्गेनाइज कराता था, अब इसे ऑर्गेनाइज कराती है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NTA। तो NTA द्वारा NEET पिछले 5 साल से ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है। और अब भारत में जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो, प्राइवेट हो, सभी में एडमिशन के लिए केवल एक ही एग्जाम है। पहले मल्टीपल एग्जाम्स होते थे, बहुत सारे एग्जाम होते थे, मैंने भी अपने <laughs> समय में बहुत एग्जाम दिए हैं। तो अब वो सारे एग्जाम्स जो हैं एक ही छत के नीचे आ गए, एक ही एग्जाम देना है स्टूडेंट को और उसके स्कोर के अनुसार स्टेट्स भी अपनी मेरिट लिस्ट बनाएंगे, सेंट्रल, अ, सेंट्रल लेवल पर NTA अपनी अलग मेरिट लिस्ट बनाएगा जिससे कि वो 15% ऑल इंडिया कोटा फिल होता है, और इस तरह से प्राइवेट कॉलेजेस भी अपने अपने मेरिट लिस्ट को बनाएंगे। तो कुल मिलाकर स्टूडेंट को एक ही एग्जाम देना है और बाकी सारा काम आगे कॉलेजेस का या फिर जो काउंसलिंग करते हैं उन अथॉरिटीज़ का होगा। अब जब से NEET शुरू हुआ है तभी से tamil nadu राज्य और अन्य कई राज्य भी हैं जो इसके खिलाफ रहे हैं, वो इसको इतनी आसानी से स्वीकार नहीं करते हैं।
Tamil Nadu का जो रीज़न है वो मेनली मैं आपको बता देता हूँ, it it was language. पहले लैंग्वेज का इशू था, तो लैंग्वेज में क्या इशू था कि NEET होता था केवल इंग्लिश में, और तमिलनाडु का कहना है कि हमारे राज्य के जो स्टूडेंट्स हैं वो तमिल भाषा में पढ़ते हैं, उनका जो स्टेट बोर्ड है वो तमिल भाषा में पढ़ाई करवाता है, तो इंग्लिश इतनी आसान नहीं है स्टूडेंट्स के लिए जो मेडिकल एंट्रेंस देना चाहते थे। तो इसको बाद में रेक्टिफाई किया गया, तमिल लैंग्वेज ऐड कर दी गई NEET के अंदर। अब आप ऑप्शन चूज कर सकते हैं कि आपको किस भाषा में NEET देना है। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं इस साल का स्टैटिस्टिक कि तमिलनाडु से एक लाख दस हजार छात्रों ने NEET दिया है। लगभग पंद्रह सोलह लाख स्टूडेंट्स हर साल NEET देते हैं, उसमें से एक लाख दस हजार केवल तमिलनाडु से थे। लेकिन इनमें से केवल सात हजार स्टूडेंट्स ने जो लैंग्वेज है वो तमिल ऑप्ट करी थी। दूसरा इशू तमिलनाडु का ये भी है कि NEET के अंदर जो बातें पूछी जाती, जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो मेनली सीबीएसई सिलेबस के ऊपर बेस्ड होते हैं। तो यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, उसके बेसिस पर ये क्वेश्चंस प्रिपेयर किए जाते हैं, जबकि तमिलनाडु स्टेट बोर्ड का जो सिलेबस है उसके अनुसार ये एग्जाम नहीं होता है। तो हमारे स्टूडेंट्स को यानी कि तमिलनाडु स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट्स को काफ़ी समस्या आती है। तमिलनाडु का ये कहना है कि हमारा जो पुराना सिस्टम था जिसमें तमिलनाडु का और हर राज्य, राज्य का एक अलग एग्जाम हुआ करता था मेडिकल एंट्रेंस का, वो सबसे बेस्ट था और वापस उसी की तरफ जाने की आवश्यकता है। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए तो मना कर दिया था कुछ साल पहले, तो इसीलिए सभी राज्यों को NEET में हिस्सा लेना जरूरी है। लेकिन अब तमिलनाडु संवैधानिक तरीके से इस सिस्टम से बाहर आना चाह रहा है। तो इन्होंने क्या किया था, कुछ समय पहले एक कमेटी स्थापित करी जस्टिस ए के राजन के अध्यक्षता में। जस्टिस ए के राजन की कमेटी को ये टास्क दिया गया कि आप पता करो कि NEET में क्या प्रॉब्लम है, जेन्युइन प्रॉब्लम्स है या नहीं, क्योंकि प्रॉब्लम तो तीन चार साल से आ रही है। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी जुलाई 2021 में। 86,000 रिप्रेजेंटेशन आए इसे, ईमेल या चिट्ठी जो भी लिखी जाती है, 86,000 लोगों ने अपने सुझाव दिए इस कमेटी को, और इन्होंने यही कहा है कि हमें NEET नहीं चाहिए। ज़्यादातर स्टूडेंट्स ही हैं तमिलनाडु के, तो इन्होंने ए के राजन कमेटी को लिखा और इन सबका ये कहना है कि NEET हमें नहीं चाहिए, हमें पुराना सिस्टम चाहिए। अब बात करते हैं कि क्या राज्य ऐसा कानून बना सकता है। तो देखो, मेडिकल कोर्सेज में जो एडमिशन है वो कॉन्करेंट लिस्ट में आता है, ठीक है, एंट्री 25 लिस्ट 3 यानी कॉन्करेंट लिस्ट में आता है। अब कॉन्करेंट लिस्ट आप जानते ही होंगे, पॉलिटी में आपने पढ़ा होगा कि स्टेट और सेंटर दोनों इस पर कानून बना सकते हैं, लेकिन सेंटर का, का भी अगर कानून है तो फिर वो लागू होगा। तो ऐसे में स्टेट लेजिस्लेचर कानून तो बना सकता है, लेकिन अगर इसे राष्ट्रपति अपनी सहमति नहीं देंगे, ये राष्ट्रपति के पास जाएगा बाय the way, क्यों जाएगा? क्योंकि ये सेंटर के कानून से टकराव में है, तो गवर्नर की जिम्मेदारी है कि वो इसे केंद्र के पास यानी कि प्रेसिडेंट के पास भेजेंगे। तो अगर प्रेसिडेंट इसे अपनी एसेंट दे देते हैं तो फिर ये बिल बन जाएगा एक्ट और तमिलनाडु NEET सिस्टम से बाहर आ सकता है। अब प्रेसिडेंट एसेंट देंगे या नहीं, ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल इशू है। पर्सनली मुझे नहीं लगता कि प्रेसिडेंशियल एसेंट मिलेगी और ये मामला वहाँ थोड़ा लंबित होने वाला है या फिर लंबा चल सकता है। It all depends on the politics now कि डीएमके और जो सेंटर में एनडीए गवर्नमेंट है उनके बीच में कैसा तालमेल है, थोड़ा सा उसके ऊपर निर्भर करेगा। अब तमिलनाडु ने इस बिल को पेश करते समय तमिलनाडु की सरकार ने Statement of object and reasons में अपने रीजंस बताएं, ऑफिशियली रीजंस बताएं कि क्यों हम NEET से बाहर आना चाहते हैं। तो सरकार का ये, तमिलनाडु सरकार का ये मानना है कि एमबीबीएस के जो एडमिशंस हैं उसमें समाज के हर तबके का एडमिशन, हर बच, हर तबके के बच्चे का एडमिशन नहीं हो पा रहा है मेडिकल कॉलेजेस में, डिग्री कॉलेजेस में, क्योंकि NEET आ गया है और NEET जो है वो केवल संभ्रांत वर्ग के लोगों के बच्चों को फेवर करता है। तो जो अंडर प्रिविलेज छात्र है, ग्रामीण परिवेश से आने वाला छात्र है, तमिल भाषा में, तमिल स्टेट बोर्ड से जो ट्वेल्थ पास जिसने करी है, उसके लिए NEET बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं है। जो सीबीएसई स्कूल्स में इंग्लिश मीडियम में बच्चे पढ़े हैं सिटीज़ में, केवल उनको NEET फेवर करता है। तो ऐसे में जो समाज जो समाज के हर तबके से स्टूडेंट्स डॉक्टर बनना चाहते हैं उनके लिए NEET फायदेमंद नहीं है। तो यहाँ पर एक बायस है, थोड़ा सा भेदभाव हो रहा है टुवर्ड्स the privileged children जो इंग्लिश मीडियम स्कूल से या सीबीएसई बोर्ड की स्कूल से पढ़े हैं। तो NEET जो है वो पूरी तरह से फेयर नहीं है, इक्विटेबल नहीं है, और इसमें जो रिच एंड एलीट हैं उनको ज़्यादा फायदा हो रहा है, यानी कि अमीर वर्ग के जो बच्चे हैं उनको थोड़ा सा यहाँ पर फायदा हो रहा है। तो ये हाई लेवल कमेटी जो बनाई गई थी जस्टिस राजन के अध्यक्षता में, इसने NEET को डिटेल में स्टडी किया है और इसने ये टिप्पणी करी कि अगर NEET का सिस्टम कुछ साल और चल गया तो तमिलनाडु का हेल्थ केयर सिस्टम पूरा फेल हो सकता है। इसका क्या कारण है? देखो, जो ग्रामीण क्षेत्र से डॉक्टर बनता है वो अल्टीमेटली ग्रामीण क्षेत्र में जाकर नौकरी भी करेगा, और तमिलनाडु ने अपना सिस्टम ऐसा ही बनाया है, बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया है उन्होंने मेडिकल कॉलेजेस में और प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स में, ताकि वो डॉक्टर्स जाकर इन पीएचसी में ग्रामीण क्षेत्रों में नौकरी करें। लेकिन जो अमीर वर्ग के शहरों के बच्चे हैं वो यहाँ पर जाकर नौकरी नहीं करेंगे। तो मान लो दस साल अगर ये सिस्टम चल गया, ऐसा ही रिपोर्ट कहती है, ठीक है, कि दस साल ये सिस्टम चल गया तो पीएचसीज में नौकरी करने के लिए ग्रामीण एरियाज में डॉक्टर्स ही नहीं मिलने वाले हैं। सभी डॉक्टर या तो सिटी में काम करना चाहेंगे या फिर विदेश जाना चाहेंगे, व्हाटएवर, पीएचसी में हमें डॉक्टर्स नहीं मिलेंगे। तो ऐसे में ग्रामीण छात्र या गरीब छात्र मेडिकल कोर्सेज के बारे में सोचना ही बंद कर देंगे कुछ समय बाद, अगर ये NEET लंबे समय तक चलता रहा। एक रीसेंट ट्रिगर था कि एक छात्र ने सुसाइड कर लिया था एग्जाम के जस्ट एक दिन पहले, तो ये भी एक बहुत बड़ा ट्रिगर बन गया। ये वहाँ पर थोड़ा सा पॉलिटिकल इशू भी बन गया, ऑपोजिशन जो है वो डीएमके को ब्लेम करने लग गया कि आपने कुछ किया नहीं, बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, और सेम ऐसे आरोप डीएमके 2017-18 में लगाया करता था एआईए डीएमके पर, क्योंकि उस समय उनकी सरकार थी। और सीएम स्टालिन ने ये जो मुद्दा है इसमें सेंटर को ब्लेम किया। इन्होंने कहा कि केंद्र सरकार जो है ये ऑब्स्टिनेट हो रही है, यानी कि ये रुकावट पैदा कर रही है NEET से बाहर आने में तमिलनाडु को, तो अब इसीलिए हमें बिल पास करना पड़ा और ये बिल इन्होंने सक्सेसफुली पास कर दिया। तो इन्होंने ये बिल पास किया और इसमें ये बात कही गई है कि मेडिकल, डेंटल और होम्योपैथी के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में एडमिशन्स के लिए समाज के हर वर्ग के हर तबके के छात्रों को सहूलियत हो, इसीलिए ये बिल पास किया जा रहा है। और भविष्य में हमारा जो पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम है तमिलनाडु राज्य में, खास करके ग्रामीण इलाकों में, ये पूरी तरह से बना रहे, अच्छा चलता रहे, इसीलिए ये बिल ला रहे हैं। और अब तमिलनाडु के जो छात्र हैं वो अपने ही राज्य के स्टेट बोर्ड के मार्क्स के बेसिस पर एडमिशन प्राप्त कर सकेंगे इन कॉलेजेस में। और ये कैसे होगा? नॉर्मलाइजेशन के थ्रू होगा। अब ये नॉर्मलाइजेशन जो है इसके बारे में बहुत डिटेल में अभी नहीं बताया गया है। सिंपल मैं आपको बता दूं जो डिटेल्स अभी तक आई हैं इस बिल के माध्यम से या फिर मीडिया के माध्यम से बाहर, उसमें यही बताया जा रहा है कि हाईएस्ट मार्क्स देखे जाएंगे जो सेंट्रल बोर्ड और स्टेट बोर्ड के हैं, उनके बीच में फिर नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। क्योंकि देखो स्टेट बोर्ड में क्या होता है ना कि हाईएस्ट मार्क्स जनरली, जैसे कि स्टेट बोर्ड में हाईएस्ट मार्क्स 90 होंगे 100 में से, लेकिन अब सीबीएसई बोर्ड में हाईएस्ट मार्क्स 97 होंगे, तो फिर आपस में इनमें नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। कुछ कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल फॉर्मुलाज होंगे जो मेरे भी सर के ऊपर जाते हैं, तो मैं आपको समझा क्या पाऊंगा उसे। तो अभी बस इतना समझ लो कि ये नॉर्मलाइजेशन के अंदर 97 is equal to 90 माना जाता है। वरना क्या होता ना कि देखो 97 वाला तो बहुत ऊपर है, सीबीएसई में किसी के 90 नंबर आएंगे और स्टेट बोर्ड में 90 आएंगे, तो अब वो बराबर नहीं माने जाएंगे। स्टेट बोर्ड के 90 जो है it will count for higher, it will count for more marks, इतनी सी बात समझ लो। तो ये नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला फॉलो किया जाएगा। उसके बाद एक कॉमन मेरिट बनाई जाएगी और उसके माध्यम से, काउंसलिंग के माध्यम से Tamil Nadu के मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस में छात्रों को सीट्स अलॉट करी जाएंगी। तो अभी डिटेल खैर अगले साल भी आ जाएंगी। मेन आपको क्या ध्यान में रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि क्या ये पावर है स्टेट के पास, बिल्कुल कॉन्करेंट लिस्ट में है। दूसरा, ऑपोजिशन के रीजंस क्या हैं वो मैंने आपको बता दिए, उनको याद रखना। ओके, तो इसी के साथ आज का ये हम lecture समाप्त करेंगे। और अगर आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट है तो याद रखिए देश के बेस्ट एजुकेटर्स Unacademy पर लाइव पढ़ा रहे हैं और यहाँ पर जो सब्सक्रिप्शन है उसमें आज यानी कि 17 सितंबर तक ये स्पेशल ऑफर्स चल रहे हैं, तो इसका फायदा उठाइए। इस महीने के अंत में जो प्राइसेस हैं वो भी हाइक होने वाली हैं और बुक्स आपको फ्री मिलती हैं अगर आप एक साल का कोर्स लेते हैं, मिनिमम वन ईयर का कोर्स कोई भी, चाहे वो कॉम्बो हो या फिर जीएस का कोर्स है, अगर आप वन ईयर कोर्स ले रहे हैं तो आपको उसमें किताबें फ्री मिलेंगी, जीएस की किताबें। और ये सभी कोर्सेज आप ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं। उसके लिए डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करो, बेसिक डिटेल्स आपकी वहां पर मांगी जाएंगी और हमारे जो टीम मेंबर्स हैं वो आपसे संपर्क करेंगे और आपको पूरा गाइड कर देंगे कि ईएमआई कैसे अवेल करना है। याद रखना है यहाँ पर कोई इंटरेस्ट रेट एटसेट्रा कुछ नहीं है, हर महीने आपको फिक्स एक अमाउंट देना है, जो ओवरऑल कोर्स का है उसी को हमने डिवाइड कर दिया है मल्टीपल इंस्टॉलमेंट्स में, दैट्स it. Alright, ज़्यादा जानकारी आपको टीम मेंबर्स हमारे अवेलेबल करवा देंगे। प्लस और आइकॉनिक कोर्सेज जो हैं इनके बारे में डिटेल्स आप यहाँ देख सकते हैं। कोई भी कोर्स आप अवेल करना चाहो उस पर आपको फ्लैट टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं तो। और अभी मेरा एक प्लस कोर्स ऑन गोइंग है पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री पर, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक नीचे पहले कमेंट में मिल जाएगा। ऑप्शनल के कोर्सेज हैं, फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनका फायदा उठाइए। फ्री टेस्ट सीरीज में अगर कहीं पर भी आपसे अनलॉक कोड मांगा जाए, जस्ट यूज this code. ये नए बैचेस बन चुके हैं, हर वेडनेसडे को नया बैच बनता है। Thank you very much for watching this, have a great day.